Students, I am Asa from Kids Paradise Public School. How are you students? I hope you are well. So let's start now. So students, हम लोगों ने पिछली बार हिंदी व्याकरण में Chapter-3 स्टार्ट किया था और आज हम उसी चैप्टर का आगे का पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। ओके, तो अच्छा, हम लोगों ने पिछली बार यहाँ तक पढ़ा था और मैंने आप लोग को इसे घर में भी रीड करने के लिए कहा था, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने इसे घर में भी रीड किया होगा। अब हम शुरू करते हैं शब्द। वर्णमाला के वर्णों को मिलाकर शब्द बनाए जाते हैं। क्या है, वर्णमाला के जो वर्ण होते हैं उनको जब मिला दिया जाता है तो उनसे क्या होता है, शब्द बनते हैं। हर शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है और उस शब्द का जो है अर्थ होता है। शब्द बनाते समय सही वर्णों का सही जगह प्रयोग होना चाहिए। जैसे अब क्या होता है, हम शब्द बनाते हैं लेकिन उसका क्या होता है, हम सही सही वर्णों का प्रयोग करते हैं ना। जैसे क्या है, क जोड़ म जोड़ ल कमल, है ना, कमल कमल। अब है क जोड़ ल जोड़ म कलम। अब हम यहाँ देखते हैं कि म और ल, यहाँ पर भी है ल और म। अगर यहाँ पे अगर हम इसको अगर इस जगह कर देते और माँ को अगर इस जगह कर देते तो ये क्या बन जाता, कलम बन जाता। उसी तरह अगर हम माँ यहाँ करते ल यहाँ करते तो यह क्या बन जाता, कमल बन जाता है। तो दोनों का डिफिनेशन जो है अलग हो जाता, ये इस जगह आ जाता और ये इस जगह। तो इस तरह क्या होता है, हम लोग को सही वर्ण का प्रयोग करना चाहिए। कभी-कभी वर्णों के मेल में उलट फेर कर देने पर शब्द का अर्थ भी बदल जाता है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि अलग कर देने से उसका अर्थ भी बदल जाता है। अगर वर्णों के मेल का कोई अर्थ ना निकले तो उसे शब्द नहीं कहते। क्या अगर कुछ हम वर्ण लिखे और उसका कोई अर्थ ही ना हो तो वो क्या होता है, शब्द नहीं होता। जैसे म जोड़ क जोड़ ल मकल, तो मकल का मतलब क्या होता है, ये एक निरर्थक शब्द है जिसका कोई अर्थ नहीं है। ये लिखा हुआ है ना, ये गलत है। अब शब्द रचना के अन्य उदाहरण देखिए। जैसे क्या, गु जोड़ ला जोड़ ब गुलाब, की जोड़ सा जोड़ ना किसान, गी जोड़ ल जोड़ ह जोड़ री क्या होता है, गिलहरी। अब लो जोड़ म जोड़ ड़ी क्या होगा, लोमड़ी। मे जोड़ ला मेला, पो जोड़ धा पौधा। ये सब क्या है, शब्द रचना के कुछ उदाहरण हैं। अब हम आते हैं वाक्य। जब अनेक शब्द सही क्रम में लिखे या बोले जाते हैं तो वे वाक्य कहलाते हैं। क्या होता है, जब शब्द को जब क्रम में हम लिखते हैं या फिर बोलते हैं तो उसे क्या कहते हैं, वाक्य। जैसे अब क्या है, जैसे एक लोमड़ी बहुत भूखी थी। क्या है, लोमड़ी का डेफिनेशन लेके उसको एक वाक्य बना दिया गया है। ठीक है, एक लोमड़ी बहुत भूखी थी, इससे पता चल रहा है कि ये लोमड़ी जो है बहुत भूखी है। ठीक है, एक वाक्य बन गया। अभी बच्चों इस वाक्य में पांच शब्द है।
पांच शब्द देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। जैसे एक जोड़ लोमड़ी जोड़ बहुत जोड़ भूखी जोड़ थी। एक लोमड़ी बहुत भूखी थी। बन गए ना पांच शब्द से एक वाक्य। एक कौवा था, वह पानी पीना चाहता था। बच्चों, इसमें दो वाक्य हैं। पहले वाक्य में तीन शब्द है, एक जोड़ कौवा जोड़ था। ये क्या है? दो वाक्य है। हम देख रहे हैं एक यहाँ से यहाँ तक का और एक यहाँ से यहाँ तक, दो वाक्य है क्योंकि पूर्ण विराम दिया हुआ है। ओके, तो पहला जो है यहाँ से यहाँ तक है एक वाक्य और दूसरा है यहाँ से यहाँ तक। दूसरे वाक्य में पांच शब्द है, वह जोर पानी जोर पीना जोर चाहता जोर था। क्या है? पांच वाक्य, वह पानी पीना चाहता था। उपयुक्त वाक्यों के सभी शब्द सही क्रम में बोले एवं लिखे गए हैं। ये क्या वाक्य जो है और शब्द जो है एकदम सही है। अब शब्दों के जिस समूह से पूरी बात समझ में आ जाए उसे वाक्य कहते हैं। क्या होता है? जैसे अभी हम लोगों ने पढ़ा कि एक लोमड़ी बहुत भूखी थी, तो इससे हमको इसका अर्थ पता चल रहा ना कि एक लोमड़ी है जो बहुत भूखा है। इससे हमको इसका क्या होता है, बात हमें पूरी तरह से समझ में आ जा रही है, तो इसे हम क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। अगर शब्द समूह से पूरी बात समझ में ना आए तो उसे वाक्य नहीं कहते। और अगर किसी शब्द या समूह से अगर हमको उसका अर्थ मालूम नहीं चलता है तो उसे हम वाक्य नहीं कहते हैं। जैसे कल आए देर हम से घर, मतलब क्या है? कल आए देर हमसे घर, ये क्या कोई वाक्य है? ये एकदम गलत वाक्य है। अब लड़की वा रही धाविका बहादुर है, ये क्या है? ये भी वाक्य गलत है। सेंटेंसेस जो है सही जगह से लिखे नहीं गए हैं। इन शब्द समूहों के सभी शब्द सही क्रम में नहीं है, अतः इन्हें वाक्य नहीं कह सकते। क्या इसे हम वाक्य नहीं कह सकते हैं? अभी हमने सीखा अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती, केवल स्वरों को ही मात्राओं के रूप में लिखा जा सकता है, व्यंजनों को नहीं। वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं, शब्दों को मिलाकर वाक्य बनते हैं। तो बच्चों आज हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ा, तो ये चैप्टर आज कंप्लीट हो गया। तो बच्चों हम अब नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर का बुक का क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय। और आप लोग घर में जो है इसे स्टडी कीजिएगा।